हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 1.4 का क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं क्या है। Let star be the binary operation on natural values defined by A star B is equal to HCF of A and B. यहां पे क्या कह रखा है हमें कि हमें अगर दो वैल्यू लेनी है नेचुरल वैल्यूज में से, उनके ऊपर बाइनरी ऑपरेशन लगाएं तो हमें रिजल्ट जो मिलेगा वो HCF of these two number मिलेगा। उसको हमें चेक करना है कि स्टार जो है कम्यूटेटिव है हमारा, क्या हमारा बाइनरी ऑपरेशन एसोसिएटिव है, और थर्ड क्या चीज चेक करनी है हमें, does there exist identity of their binary operation, क्या यहां पे इस बाइनरी ऑपरेशन की कोई आइडेंटिटी वैल्यू एग्जिस्ट करती है इनके अंदर, वो भी देखनी है। चलो भाई देखेंगे बारी बारी से सॉल्यूशन इसका। सबसे पहले नेचुरल वैल्यूज में हमारी वैल्यूज जो यूज होंगी वो क्या होंगी, 1 2 3 4 अप टू इंफिनिटी। ये तो हो गया हमारे पास सेट। उसके बाद ऑपरेशन क्या दे रखा है, A star B is equal to हमें दे रखा है H C F of A B. ये हमें ऑपरेशन देखना है भाई, ठीक है। चलो भाई पहले वाली चेक करते हैं हम कम्यूटेटिविटी की। कम्यूटेटिविटी के लिए क्या होना चाहिए, A star B is equal to B star A होना चाहिए, तभी तो हम उसको कम्यूटेटिव बोल सकते हैं। कोई भी वैल्यू ले लो, ए की वैल्यू 1 ले ली, बी की वैल्यू 2 ले ली, इसके अंदर से तो H C F of A B हो या फिर H C F of B A हो, मतलब तो यही है ना इनका। ए स्टार बी लिखेंगे तो HCF of A B, B star A लिखेंगे तो HCF of B A. तो यहां पे देखो HCF of 1 comma 2 या फिर HCF of 2 comma 1 always equal तो होगा, so star is commutative. Simple था, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। एसोसिएटिविटी के लिए क्या करना है हमें, एसोसिएटिविटी लॉ के लिए A star B star C is equal to क्या होना चाहिए, A star B star C, इस लॉ को फॉलो करना चाहिए। अब यहां पे ए की वैल्यू ले ली 1, बी की वैल्यू ले ली 2, सी की वैल्यू ले ली 3। अब यहां पे देखो बच्चों ए स्टार बी, इसका मतलब क्या है, H C F of A B और इसका स्टार सी के साथ। यहां पे A star B star C का मतलब क्या है, H C F of B C. अब यहां पे देखो ए बी मतलब HCF of 1 comma 2 star 3, यहां पे ए क्या है हमारा 1 star HCF of B C, HCF of 2 comma 3, value put कर ली ना हमने। अब यहां पे देखो HCF of 1 2 क्या होगा, 1 स्टार सी, यहां पे 1 स्टार HCF of 2 और 3, 2 और 3 का HCF क्या होगा हमारा 2। यहां पे क्या आ गया हमारा, अब इन दोनों में से HCF देखना है, इसका मतलब क्या है हमारा, यहां पे देख लो एचसीएफ ऑफ 1 और 3, 1 स्टार 3 का मतलब क्या है, दोनों का एचसीएफ, और यहां पे एचसीएफ ऑफ 1 2, इसका आंसर क्या आएगा 1, इसका भी आंसर क्या आएगा 1। तो यहां पे क्या आ गया हमारा, स्टार इज एसोसिएटिव। तो ये एसोसिएटिव लॉ को फॉलो कर रहा है। कोई और वैल्यू लेके भी आप चेक करके देख लेना, बेशक एचसीएफ जो आएगा वो इक्वल आएगा दोनों केस में, ठीक है, एसोसिएटिव भी हो गया। नेक्स्ट क्या कहा है, क्या यहां पे स्टार जो है उसका कोई आइडेंटिटी ऑपरेशन है, आइडेंटिटी वैल्यू एग्जिस्ट करती है इनके अंदर? देखते हैं भाई। आइडेंटिटी के लिए हमारा क्या होना चाहिए, इसी पॉइंट में बच्चे क्लियर नहीं कर पाते हैं। आइडेंटिटी ऑपरेशन का मतलब क्या है, अगर मान लो कोई एक एलिमेंट ले लेता हूं ए इनके अंदर से, उसकी आइडेंटिटी वैल्यू आई के साथ अगर मैं एचसीएफ देखूं तो वो क्या आना चाहिए, मेरा ए आना चाहिए। ए का अगर मैं ऑपरेशन देखता हूं किसी आइडेंटिटी वैल्यू के साथ, और ऑपरेशन क्या है हमारा एचसीएफ, तो वो हमारा ए आना चाहिए। या फिर HCF of I star A, उसका रिजल्ट भी हमारा ए आना चाहिए। क्या कोई ऐसी वैल्यू एग्जिस्ट करेगी यहां पे? आपके माइंड में आ रहा होगा सर 1 से ट्राई करके देखो एक बार। मान लो लेट ए की वैल्यू ले ली हमने 3 और आई की वैल्यू हमने 1 मान लिया, आई को आइडेंटिटी वैल्यू को हमने 1 मान लिया, तो 3 star 1 HCF is equal to होना क्या चाहिए हमारा ए, मतलब 3 होना चाहिए, बट एचसीएफ ऑफ 3 स्टार 1 या फिर 3 और 1 का एचसीएफ क्या होता है 1, बट 3 तो नहीं आया ना यहां पे। ध्यान से देखो बच्चों क्या कह रहा हूं मैं, आइडेंटिटी फंक्शन का मतलब क्या है, अगर मैं ए और आइडेंटिटी फंक्शन का एचसीएफ लेता हूं, ये ऑपरेशन लेता हूं, तो मेरे पास रिजल्ट ए आ जाना चाहिए जो ये वैल्यू है। बट मैंने देखा 3 और 1 का एचसीएफ निकालू मैं तो आना तो चाहिए 3, बट एचसीएफ रियल में होता है 1, इक्वल तो नहीं आ रहा, तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, 3 not equal to 1, so there is no identity value, there is no, यहां पे 3 स्टार का एचसीएफ 1 आएगा, ये लिख लेना, बट आना चाहिए 3, तो ये यहां क्या हो जाएगा, so there is no identity value, तो यहां पे कोई भी आइडेंटिटी वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करेगी। समझ में आ गई बात, क्लियर है? कोई भी प्रॉब्लम लगे आप मुझसे जरूर पूछें, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching nexa classes video.